स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel PROVEKAR पर। तो दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए। जिन बच्चों के मैथ में बैक लग जाता है, थोड़ा आप लोगों के लिए कुछ ज्ञान है, वैसे तो ज्ञान की आप लोगों के पास कमी नहीं है, है ना? फिर भी कुछ हमारी तरफ से राय है, जिनके बैक लगता है, जिनको डर रहता है बैक का, है ना, जिनके कम नंबर आ पाते हैं, उनको कुछ राय है हमारे लिए, उनके पास, उनके लिए हमारे पास तो देना चाहूँगा आप लोगों को। अगर पूरे वीडियो में बने रहेंगे तो छोटा सा वीडियो होगा, पाँच मिनट का, इससे बड़ा नहीं करेंगे, है ना। तो सबसे पहले तो मैं आपको एक बात ये बता दूँ, जैसे आप लोगों ने लगभग चार पाँच महीने हो चुके हैं आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, आप लोगों ने सारी चीज़ें पढ़ी तो होंगी, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ी होंगी। अगर पढ़ी हैं आप लोगों ने सारी चीज़ें, जिसने नहीं पढ़ी हैं तो उससे तो मैं पहले यही कहूँगा अभी चार पाँच दिन आप पढ़िए, फिर अगर नहीं पढ़ी हैं तो। और अगर आपने पूरा गणित एक बार पढ़ लिया है, ठीक है, पूरा गणित आपने अगर पढ़ लिया है तो आप फिर हमारी बात को सुनिएगा। जिसने नहीं पढ़ा है वो एक बार पढ़ ले। देखो, आपको मैं बता दूँ, आप लोग गलतियाँ कहाँ करते हो। आप लोगों के दिमाग में सबसे बड़ा एक शब्द ये घुसा रहता है, स्टेप मार्किंग। क्या घुसा पड़ा है? कीड़ा ये है जो आपके दिमाग में, स्टेप मार्किंग। देखो, अगर हमारी माने जैसा रिजल्ट आ रहा है हर साल डीएलएड वाले बच्चों का, तो हमारी अगर आप सबसे पहली राय मानेंगे, अगर आपके दिमाग में भी ये कीड़ा है तो इसको निकालें और अच्छे से चीजों को, अभी भी समय है दस दस ग्यारह दिन का, समझ लें। क्योंकि कोई भी हमारे हिसाब से आपको नंबर जो है स्टेप मार्किंग का नहीं मिलता होगा, वो भी गणित में। क्योंकि जिस हिसाब से बच्चों के नंबर आते हैं, दो कहीं चार कहीं छह नंबर आया बैक लगा, किसी का दस नंबर आया बैक लगा, किसी का नौ नंबर आया बैक लगा। यार पच्चीस नंबर का पेपर होता है, अगर स्टेप मार्किंग होता पच्चीस में आप लोग सात आठ नंबर का तो सही करके ही आते होंगे, बाद बाकी दो तीन नंबर की बात रहती है, स्टेप मार्किंग में बढ़ जाना चाहिए, लेकिन नहीं बढ़ता है। जैसा आपने देखा होगा नहीं बढ़ता है, और दोबारा भी जब आप रीचेक कराते हैं, स्क्रूटनी होता है, तब भी नहीं बढ़ता है। अगर बढ़ा हो किसी का तो बताए। हमारे हिसाब से तो इस ये जो स्टेप मार्किंग नाम का कीड़ा है अपने दिमाग से निकाल दें। अब दूसरी बात मैं आपको बताता हूं, जैसे हाँ नंबर मिल जाता है, कम मिलता है, नंबर तब मिल जाता है जब आपने कोई स्टेप एक आध गोल की हो या कोई गलती भी की हो, लेकिन आपको क्वेश्चन रटा रहा हो और आपने आंसर उसका सही रख दिया हो, तब आपको क्या होता है, स्टेप मार्किंग लगा करके अगर दो नंबर का प्रश्न है तो एक नंबर या जो भी एक बटा दो तो हमको लगता नहीं चलता होगा। अगर स्टेप मार्किंग चलाते होंगे तो चलाते होंगे, हो सकता है दो में एक बटा दो, एक बटा दो करके एक नंबर बना देते हो, है ना, तो फिर आपको मिल जाता होगा। अब हमारी राय आपके लिए ये है, आपको करना क्या है, जैसे आप क्या करेंगे, 2000 ज्यादा बैक नहीं जाएंगे, लगभग 2014 से लेकर के हम भी आपको पढ़ाएंगे अब दो तीन दिनों, दो दिनों में सारे पेपर पढ़ा देंगे, एक दिन में दो पेपर हो जाएंगे, वही चार पांच पेपर ही होंगे फोर्थ सेम के, है ना। 2014 से लेकर 2022 तक।
ठीक है, जितने भी प्रीवियस ईयर मैथ के पेपर हुए हों, सबसे पहले उसमें आप क्या देखेंगे मैं आपको वो बताता हूँ, बस यही समझना है। आपने क्वेश्चन देखा, पहला क्वेश्चन देखा, लगाया आपसे लगा, आपने दूसरा देखा, लगाया आपसे लगा, आपने तीसरा देखा, नहीं लगा, जो पेपर से नहीं लगे क्रॉस मारना। आपने सारे प्रश्न लगाए, आपने देखा कि आपसे छह प्रश्न लगभग लगे ही नहीं, छह प्रश्न आप नहीं लगा पाए। जो आपने लगा लिए सवाल उन पर आप इतना ध्यान नहीं देंगे, क्योंकि वो तो आप अगर पेपर में आ जाएँगे, क्योंकि वो चैप्टर आपके क्लियर हैं तभी आपने लगा पाए। और जो आप नहीं लगा पा रहे हैं, आपके नंबर नहीं बन पा रहे हैं, दस ग्यारह ही नंबर किसी के बन रहे हैं, हो सकता है और क्वेश्चन गलत हो जा रहे हैं, उसको क्या करना है, आपने देखा कि यार बेलन का एक सवाल था और हमसे यार गलत हुआ, हमने लगा नहीं पाया, यार एक सवाल हमारा चतुर्भुज का था और यार हम लगा नहीं पाए सवाल, वो भी गलत हो गया। एक सवाल यार हमारे पास माध्यिका का ऐसा आ गया कि यार हम उसको भी नहीं लगा पाए। तो हमारा कहने का तात्पर्य ये, आपने 2014 से लेकर 22 तक के पेपर सॉल्व किए, आपने उसमें जो जो सवाल नहीं लगा पाए एक तरफ लिख लिए। फिर आप ये देखेंगे कि यार ये जो बेलन का सवाल था, इस सवाल में ऐसा क्या था जो हमको नहीं पता था, जो हमसे गलत हुआ। चतुर्भुज के सवाल देखेंगे जो आपसे गलत हुए होंगे कि ऐसा क्या इसमें था जो हम नहीं जानते हैं अभी भी और हमसे गलती हो रही है। तो आपको ये देखना है कि आपने पेपर सॉल्व किया, आपने पेपर में पंद्रह प्रश्न, अठारह प्रश्न थे या पंद्रह प्रश्न थे, आपने उसमें से दस सॉल्व कर लिए, आठ गलत किए, आखिर क्यों गलत किए, गलती कहाँ पे हुई, क्या चीज ऐसी हमको नहीं पता है जिस वजह से हमसे वो प्रश्न गलत हो रहा है। भाई या तो आपको फार्मूला नहीं पता होगा, या तो आप उसकी भाषा नहीं समझ पा रहे होंगे, या तो आप कहीं गुणा भाग मल्टी मतलब जो भी कुछ जोड़ घटाना होता है उसमें कुछ गलती कर रहे होंगे, कहीं ना कहीं तो भाई गलती कर ही रहे होंगे। अगर फार्मूला नहीं आता है तो आपको सारे फार्मूले याद करने की आवश्यकता। अगर आप गुणा भाग मल्टीप्लाई में कोई गड़बड़ कर देते हैं तो आप समझ लीजिए कि आपको ऐसे वाले सवालों के लिए दशमलव वाले कुछ सवाल ले लीजिए सिंप्लीफिकेशन से दस बीस पचास, उनको आप एक दो घंटे समय दीजिए और गुणा कर करके सवाल को लगाइए सिंप्लीफिकेशन के, तो आपका थोड़ा क्या होगा, माइंड जो होगा थोड़ा आ, मतलब माइंड में इस चीज इस प्रकार की चीजें बैठ जाएँगी कि आप गलतियाँ फिर नहीं करेंगे। तो मतलब कहने का मेरा तात्पर्य है, ज्यादा कुछ नहीं आपको समझना है, सिर्फ आपको ये देखना है कि आप पेपर को जब सोल्व कर रहे हैं तो गलती कहाँ कर रहे हैं। भाई अगर आप ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे हैं, आपने ट्रिग्नोमेट्री के हर पेपर में सवाल देखे, ठीक है, आपने ट्रिग्नोमेट्री के हर पेपर में सवाल देखे, एक एक या दो दो सवाल। मान लो आप कहीं मान जो वैल्यू आ रही है, जैसे साइन तीस आ रहा है, कहीं टेन पैंतालीस आ रहा है, सेक साठ आ रहा है, मान लो आप यहाँ गलती कर रहे हैं।
तो आपको क्या ज़रूरत है? टेबल हमने आपको बनाना भी बता दिया कि टेबल कैसे बनाएँ, हमने आपको बताया है, या फिर आप मान याद कर लीजिए सारे, या आप कोई फार्मूले में ट्रिग्नोमेट्री के गड़बड़ कर रहे हैं तो आप उस फार्मूले को याद कर लीजिए। कहने का मेरा तात्पर्य ये है कि आपको ये देखना है अब अंतिम समय जो पेपर आए जो हुए हैं अभी तक, उसमें ये देखना है कि कौन सा प्रश्न आपसे गलत हुआ और आपने गलती कहाँ पे की। गलती को अपनी ढूंढना है और उसी गलती को सुधार लेना है। तो पेपर में जब प्रश्न वही आएँगे, क्योंकि सेम टू सेम वैसे ही आने हैं, सीधी सी बात, बेलन, शंकु, घन, घना, प्रायिकता, चतुर्भुज, माध्यिका, है ना, वर्गमूल, घनमूल, सारे क्वेश्चन तो वही आने हैं। तो आप जहाँ पर आपकी जो गलती हो रही है उस गलती को अगर आप पकड़ लेंगे अभी और सुधार लेंगे तो फिर आपको पेपर में दिक्कत नहीं होगी और आप बैक से बचेंगे। सीधी सी बात है। हम लोग क्या करते हैं, बस जो मन आता है पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं एक तरफ से, और अपनी गलती को पहचान नहीं पा रहे हैं और वही गलती फिर पेपर में कर रहे हैं जाके, फिर क्या होता है, बैक लग जाता है। तो कम जब समय बचता है वहां पर आपको क्यों कहा जाता है कि प्रैक्टिस करिए, इसीलिए तो कहा जाता है भाई प्रैक्टिस करिए। आपसे अगर कहीं गलती हुई प्रैक्टिस टाइम, तो फिर प्रैक्टिस करने के बाद लास्ट में आप जांचते भी तो हैं कि आपने क्या क्या सही किया, क्या गलत किया। जांचने पर फिर आपको ये पता चलता है कि हमने ये क्वेश्चन गलत किया। तो ये नहीं कि वो गलत किया जाने दो, एक गलत हुआ था मेरा या दो गलत हुए थे, हमने इतने सही कर लिए, मेरे 22 नंबर बन रहे हैं, 20 नंबर बन रहे हैं। आपने क्या किया कि जो आपने दो तीन प्रश्न गलत किए वो उस पर ध्यान नहीं दिया, आपने ये ध्यान दिया कि हमारा 16 नंबर 17 नंबर बन रहा है, बात खत्म। यही समस्या है। आपने जो गलत किया है भाई उस पर भी ध्यान अगर दोगे कि गलती हुई कहाँ है, तो फिर उस गलती को सुधार लोगे तो पेपर में नहीं गलत होगा। हो सकता है कि जो आज आपने प्रैक्टिस करते करते टाइम सही कर लिया क्वेश्चन, हो सकता है वो पेपर में गलत हो जाए, और इसके बाद में वो भी गलत हो जाए जो दो तीन आपने गलत किए थे, आपने तो फिर गलती देखी नहीं, तो वो भी गलत करोगे और इधर से भी अगर दो तीन गलत कर दिए तो फिर क्या होगा, नंबर कम हो जाएंगे, फिर बैक लग जाएगा। तो यही सारी समस्याओं को आपको सुधारना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, ना ज्यादा दिमाग पे प्रेशर देना है, बस जो गलतियां आप करते हैं उन गलतियों को सुधारने की कोशिश करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। बस यही आपको बताने आए थे। अगर हमारी नेक भी बात आपके दिमाग में घुसी हो तो ऐसा अगर आप करेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी एग्जाम में। फिर आपको कुछ बताएंगे नया, कल देखते हैं, आपको बताते हैं चीजें, पेपर भी कराते हैं, ठीक है। सभी को बाय बाय, टेक केयर।